Hello everyone, this is Surya and welcome to be a geek. आज हमारे पास hackerrank के सी सेक्शन की एक और नई प्रॉब्लम है जिसका नाम है hello world in C. आज हम इसे सोल्व करने वाले हैं। बट स्टार्ट करने से पहले I want to tell you something. इस सेक्शन से रिलेटेड जितनी प्रॉब्लम्स हैं उन सभी के सॉल्यूशन आपको आई बटन के अंदर मिल जाएंगे। हमने वहाँ पे एक प्लेलिस्ट क्रिएट करी हुई है। हम यहाँ पे क्वेश्चन को सोल्व ही नहीं करेंगे, बट क्वेश्चन से रिलेटेड जितनी भी यहाँ पे नॉलेज है हम उसको भी डिस्कस करेंगे और उसकी प्लेलिस्ट आपको आई बटन में मिल जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, जाकर उस प्लेलिस्ट को देख भी सकते हैं। अपना प्रोग्राम करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें ऑब्जेक्टिव दिया गया है। In this challenge we will learn some basic concept of C that will get you start with the language. You will need to use the same syntax to read input and write output in many C challenges. As you work through the problem, review the code stub to learn about reading from standard in and writing to standard out. इसके बाद में हमारे पास टास्क है। This challenge require you to print hello world on a single line and the print the already provided input string to standard out. If you are not familiar with C, you may want to read about the printf command. तो बेसिकली हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले hello world print कराना है और जो हमारे पास एक इनपुट स्ट्रिंग दी गई है हमें उसको आउटपुट करा देना है और जो ये वर्क है हम printf फंक्शन की हेल्प से करने वाले हैं। इसके बाद एग्जाम्पल दे रखा है, हमारे पास s नाम से एक स्ट्रिंग है, s is equals to life is beautiful, the required output is hello world life is beautiful. तो हमें क्या करना है, जो हमारे पास एक स्ट्रिंग दी होगी s, हमें उसको लास्ट में प्रिंट कराना है और hello world को हमें पहले प्रिंट करा देना है और जो हमारी स्ट्रिंग है हमें उसको न्यू लाइन में प्रिंट कराना है। इसके बाद में फंक्शन डिस्क्रिप्शन है, इसके बाद में प्रिंट दे रखा है, hello world print कराना है, इनपुट में देख लेते हैं एस है और हमें इसी तरह कुछ दे रखा है। तो बेसिकली हम देखते हैं कि अब इसको किस तरह करने वाले हैं, डिस्कस करते हैं, इससे रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, जितने भी हम एरिया यहाँ पे कवर करेंगे सभी को डिस्कस कर लेते हैं। स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। हमें क्या दिया गया है, hashtag include S T D I O dot H. ये है एस टी डी आई ओ मतलब standard input output dot H. तो इसका मतलब क्या है, हम यहाँ पे क्या करा रहे हैं, सिंपल एक फाइल है S T D I O dot H नाम से, जिसको हम इंक्लूड करा रहे हैं। अब इसका मतलब क्या है, इसके अंदर फाइल को हम इंक्लूड क्यों करा रहे हैं, हमें यहाँ पे फंक्शन यूज करना है स्कैनएफ, हम स्कैन करा रहे हैं। तो ये फंक्शन जहाँ पे होता है, इस फंक्शन के पीछे का जो कोड है वो standard input output dot H file के अंदर है, जो हमें सबसे ऊपर दी गई है, उसका नाम है S T D I O dot H और हम उसको क्या करा रहे हैं, इंक्लूड। ऐसे ही हम स्ट्रिंग, स्ट्रिंग डॉट एच, उसके अंदर जितने भी स्ट्रिंग के फंक्शंस हैं, जैसे हमारी स्ट्रिंग की लेंथ निकालनी है, जैसे हमारे पास एक स्ट्रिंग है एस, स्ट्रिंग बेसिकली क्या होती है, ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स होती है, उससे रिलेटेड जितने भी हमारे पास फंक्शंस हैं, लाइक स्ट्रिंग को प्रिंट कराना, गेट एस, पुट एस, वे सभी के सभी स्ट्रिंग डॉट एच में है। इसके बाद हमारे पास स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है और मैथ है। तो मैथ को डिस्कस करते हैं। मैथ के अंदर जितने भी हमारे मैथमेटिकल फंक्शन आते हैं, जैसे हमें स्क्वायर रूट निकालना है, हमें पावर फंक्शन यूज करना है, तो वे भी सभी के सभी मैथ डॉट एच के अंदर होते हैं। स्टैंडर्ड लाइब्रेरी, अगर इसके अंदर हम देखें तो हमारे जो मेमोरी वाले एलिमेंट होते हैं, जैसे हमें डायनामिकली मेमोरी एलोकेट करनी है, तो उनको हम आगे देखें किस तरह हम करने वाले हैं। बट अगर थोड़ी सी एक नॉलेज के लिए, ये डॉट एच जो फाइल है, मतलब ये अलग अलग फंक्शन रखती हैं और हम क्या करा रहे हैं, हैशटैग इंक्लूड लगा के उनको इंक्लूड करा रहे हैं, उसका सिंटैक्स बेसिकली हमें दिखा हुआ है। इसके बाद में हमारे पास मेन फंक्शन होता है जिसके अंदर हम अपना कोड लिखते हैं। हमने यहाँ पे इंट यूज कर रखा है, हम यहाँ पे वॉइड भी यूज कर सकते हैं, ये हमारा बात है। इंट का मतलब क्या है, अगर हमने यहाँ पे इंट लिखा हुआ है तो मतलब ये जो फंक्शन है ये इंटीजर को रिटर्न कराएगा, जो कि इंटीजर को रिटर्न करा भी रहा है, जो कि है हमारा जीरो। अगर हम यहाँ पे लिख दें वॉइड तो ये अब कुछ भी रिटर्न नहीं कराएगा और हमें यहाँ पे रिटर्न जीरो लगाने की जरूरत नहीं है। अगर हम यहाँ पे लिख दें कैर, तो अब हमें यहाँ पे रिटर्न जीरो की जगह पे हमें यहाँ पे एक कैरेक्टर रिटर्न कराना पड़ेगा। लेट्स से हम ए रिटर्न करा रहे हैं, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमें फंक्शन को किस तरह यूज करना है। बट हमें मेन फंक्शन, जो भी हमारा एक प्रोग्राम होता है उसके अंदर मेन फंक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसके बिना हम प्रोग्राम नहीं लिख सकते। तो हम यहाँ पे कर देते हैं इंट से ही कर देते हैं और यहाँ पे जीरो लगा लेते हैं। तो अब अपना वर्क देखते हैं कि हम किस तरह कर रहे थे। तो जीरो को हम यहाँ पे रिटर्न करा देते हैं। इसके बाद में हमारे पास क्या है, सबसे पहले हमने लिखा कैर टाइप में, ये एक टाइप है कैरेक्टर, कैर का मतलब कैरेक्टर, ये एक टाइप है। और हमने क्या किया, एस को यहाँ पे एक स्ट्रिंग को डिक्लेयर करा। अब हमने अगर कैर एस लिखा तो मतलब ये सिंगल कैरेक्टर लेगा। अगर हमने इसके अंदर वैल्यू डाल दी हंड्रेड तो ये हंड्रेड कैरेक्टर ले सकता है, जो कि एक स्ट्रिंग बन जाएगी। अब हमारे पास ये स्कैनएफ दे रखा है। स्कैनएफ फंक्शन क्या होता है बेसिकली, स्कैनएफ का सिंटैक्स देख लेते हैं। सबसे पहले स्कैनएफ, देन इसके अंदर हमें फॉर्मेट स्पेसिफायर लिखना होता है जिसको हमें इनपुट कराना है। जैसे हमारे पास परसेंटाइल सी है, परसेंटाइल डी है, परसेंटाइल एस है। परसेंटाइल एस हमारा स्ट्रिंग के लिए होता है, परसेंटाइल सी हमारा कैरेक्टर के लिए होता है और परसेंटाइल डी हमारा इंटीजर के लिए होता है। हम इसको करते हैं। इसके बाद में हमें जैसे हमारे पास परसेंटाइल सी है, हमारे पास कोई कैरेक्टर था, अगर हम यहाँ पे लेट से देखें, अगर हम एस को हंड्रेड ना रखकर एस को हम ऐसे ही रखते हैं और हम यहाँ पे देख देते हैं एस, तो मतलब वो एस के अंदर एक वैल्यू स्टोर करा देगा जो कि एक कैरेक्टर होगा। देन अगर हम स्ट्रिंग को देखना है तो अगर हमारे ए नाम से स्ट्रिंग होती जैसे हमने ऊपर डिक्लेयर किया हुआ था, अब हम यहाँ पे कर देते हैं चलो हंड्रेड, वैसे तो हम एक बार यूज करेंगे। अगर हमें स्ट्रिंग भी इनपुट करानी होती है हम यहाँ पे एस इनपुट करा देते। यहाँ पे हमने और कोई कैरेक्टर ले रखा है ए नाम से जिसको यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया हमने। तो इस तरह हम सिंपल अपना स्कैन कराते हैं। हमने भी देखा कि हमें स्ट्रिंग को स्कैन कराने के लिए सिंपल अपना परसेंटाइल एस ही तो लिखना था। अगर हमें अपनी स्ट्रिंग इनपुट करानी तो हमने परसेंटाइल एस लिखा था। तो हम देखते हैं कि ये किस तरह वर्क करती है, परसेंटाइल एस किस तरह वर्क करता है बेसिकली। अगर हमारे पास, हमने यहाँ पे एक कोड लिखा हुआ है सिंपल सा, देख लेते हैं, कैरेक्टर नाम है एस नाम से है, स्कैनएफ लगाया हमने, इसको प्रिंट करा रखा है। प्रिंटफ फंक्शन का भी हमारा जो फॉर्मेट है वो भी सेम है, बट वहाँ पे हमने क्या करा है, सिंपल अपना ऐसे प्रिंट करा दिया है। और हाँ, कैरेक्टर को अगर हमें प्रिंट स्कैन कराना है तो हमें एड्रेस ऑपरेटर लगाना ज़रूर होता है। अगर हमें स्ट्रिंग को इनपुट कराना है तो हमें एड्रेस ऑपरेटर लगाने की जरूरत नहीं है। अगर हम कैरेक्टर को स्कैन करा रहे हैं तो हमें एड्रेस ऑपरेटर भी लगाना पड़ेगा। अगर हम इंटीजर को स्कैन करा रहे हैं तब भी हमें एड्रेस ऑपरेटर लगाना पड़ेगा। इंटीजर भी होता है, फ्लोट भी, सभी के लिए हमें एड्रेस लगाना होता है, बट हमें स्ट्रिंग के लिए एड्रेस लगाने की कोई जरूरत नहीं होती है। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि किस तरह वर्क करने वाला है। जैसे हम इस कोड को अगर रन करें तो सिंपल अगर हम यहाँ पे डालते हैं सूर्य प्रताप सिंह। मैंने अपनी एक स्ट्रिंग अपना नाम दे दिया, तो हमने एंटर किया तो हमें सूर्या मिला सिंपल। बेसिकली परसेंटाइल एस के साथ प्रॉब्लम क्या है, जब भी वो उसको स्पेस मिलेगा, जैसे यहाँ पे हमने स्पेस दिया, जैसे ही वो स्पेस को एनकाउंटर करेगा वो आगे की स्ट्रिंग को इनपुट में लेगा ही नहीं, वो उसको डिस्कार्ड कर देगा। जैसे उसको स्पेस मिला तो आगे की स्ट्रिंग को डिस्कार्ड कर देगा। अब हमने यहाँ पे इसका सोल्यूशन लिखा है, तो बेसिकली जो स्कैनएफ है इसके अंदर इसका सोल्यूशन है। तो हमने यहाँ पे एक ये वाली चीज यूज की है जो कि एक एडिट कन्वर्जन है। हम स्ट्रिंग को इनपुट कराने के लिए गेटस फंक्शन को भी सिंपल यूज कर सकते हैं, बट अगर हमें स्कैनएफ से ही अपनी स्ट्रिंग को इनपुट कराना है तो हमें सिंपल क्या करना पड़ेगा, हमें ये इनपुट करना पड़ेगा, बिकॉज परसेंटाइल एस हमारा स्पेस एनकाउंटर कर लेता है। और जब हम ये वाला लगा देते हैं, इसका मतलब देख लेते हैं कि क्या होता है। हम यहाँ पे लगाते हैं सिंपल स्कैनएफ के अंदर, अगर हम ये वाली चीज यहाँ पे लगा देते हैं, ये एक एडिट एनकाउंटर है। इसका मतलब क्या है, मतलब जब तक हमारा बैकस्लैश एन, जब तक हमारा बैकस्लैश एन, ये सिंपल बैकस्लैश एन है, बैकस्लैश एन क्या होता है, वो हमारा नेक्स्ट लाइन के लिए होता है। अगर हम कहीं पे बैकस्लैश एन इनपुट करा देते हैं तो मतलब हम नेक्स्ट लाइन पे जा रहे हैं। जैसे भी हमें यहाँ पे प्रिंट कराना होगा तो हमें प्रिंट के साथ हमें बैकस्लैश एन भी प्रिंट कराना होगा। एक बार ये वाला देख लेते हैं, इसको प्रिंट ही करा लेते हैं। बेसिकली सबसे पहले करते तो कुछ नहीं है, इसको प्रिंट करा के देखते हैं। कंट्रोल सी, इसको प्रिंट कराते हैं सबसे पहले, प्रिंट एफ कंट्रोल वी, और हमें ये प्रिंट कराना है। अगर हमें नेक्स्ट लाइन में जाना है तो हमें बैकस्लैश एन इनपुट कराना पड़ेगा। अब हमें अगली लाइन में जाना होता है तो हम एंटर भी करते हैं। अगर हमें अगली लाइन में जाना है तो ये सिंपल बैकस्लैश एन का मतलब क्या है, हम एंटर कर रहे हैं। अब इसका मतलब क्या है, जब तक बैकस्लैश एन एनकाउंटर नहीं होगा तब तक ये इनपुट लेगा। सिंपल सा मतलब ये है। पहले कब इनपुट लेना छोड़ रहा था, जब इसको स्पेस मिल रहा था। जैसे इसने स्पेस एनकाउंटर किया तो उसने इनपुट लेना बंद कर दिया था। बट अब ये इनपुट लेना कब बंद करेगा, जब इसको बैकस्लैश एन मिलेगा। और हमने बैकस्लैश एन कहाँ पे दिया था, जब हमने सिंग के बाद में जैसे ही मैंने एंटर किया था, मतलब मैंने वहां पे एक बैकस्लैश एन दे दिया था। अगर हम इस वाले कोड को रन कराएं, हमें क्या मिलने वाला है, S U R Y A P R A T A P S I N G H. अब जैसे ही हम एंटर करेंगे तो हमें कंप्लीट मिल जाएगी, मतलब हमारी स्ट्रिंग कंप्लीट इनपुट हुई है। अब हमने यहाँ पे तो बैकस्लैश एन एनकाउंटर कराया है, मतलब जब तक बैकस्लैश एन नहीं मिलेगा तब तक वो स्ट्रिंग के अंदर इनपुट लेगा। अब हम यहाँ पे क्या कराते हैं, बी को एनकाउंटर करा देते हैं। अब वापस से क्या करते हैं, इस कोड को रन करा के देखते हैं। जैसे ही अब मैं लिखता हूँ यहाँ पे S U R Y A P R A T A B, अगर मैंने लिखा एंड में एस I N G H, मैंने इसके बाद में कुछ भी लिख दिया, तो अभी प्रिंट कहाँ तक कराएगा, ये जहां तक बी है, बी से पहले वाला ही प्रिंट कराएगा। बी के बाद में मैंने कुछ भी लिखा है वो कुछ भी प्रिंट नहीं कराएगा। जैसे हमने एंटर किया तो उसने बी से पहले वाला ही प्रिंट कराया, मतलब जैसे उसने बी एनकाउंटर किया उसने स्ट्रिंग के अंदर वो चीज डाली ही नहीं। सिंपल सा मतलब ये है। और हमने सिंपल सा बाद में प्रिंट एफ लगाया और अपना प्रिंट करा दिया है। तो सिंपल सा हमें यही वर्क करना है। सबसे पहले हमने क्या किया, प्रिंट करा दिया एंड देन, और अब यहाँ पे इन्होंने एक चीज और की है, वैसे हमें इसकी जरूरत नहीं होती है, हम बिना इसके भी कर सकते हैं। परसेंटाइल asterisk C. Percentile asterisk C का मतलब क्या है, जैसे हम एंटर कर रहे हैं, जैसे हम एंटर कर रहे हैं तो उस एंटर को भी तो कहीं पे हमें स्टोर कराना पड़ेगा। तो क्या कर रहा है, परसेंटाइल सी एंटर को स्टोर करा रहा है और जो हमारा एस्ट्रिस्क है वो बता रहा है कि वो कहाँ पे स्टोर है। हम इसको लगा भी सकते हैं, हम इसको नहीं भी लगा सकते, तो हम ऐसे भी कर सकते हैं और यहाँ से एड्रेस ऑपरेटर हटा सकते हैं। आप दोनों तरह इसको रन करा के देख सकते हैं। जैसे ही हमारी स्ट्रिंग एंटर होगी देन हमें क्या करना है, प्रिंटफ लगाना है, परसेंटाइल एस एंड अपनी स्ट्रिंग को इनपुट करा देना है और हमारा वर्क जो कंप्लीट है और जो हमारा वर्क है वो कंप्लीट हो जाएगा। और ये सिंपल सा प्रोग्राम था। इसके बाद अपने कोड को रन करा के देखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, आपको सब कुछ समझ में आया है कि हमने किस तरह किया है, तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको ऐसी वीडियो देखनी है, इस प्लेलिस्ट को आपको फॉलो करना है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए। इस प्रोग्राम का फोटो Instagram पे मिल जाएगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मेरे को Instagram पे डीएम भी कर सकते हैं और नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you and bye bye.